तो चलिए दोस्तों, बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी ब्रेकिंग न्यूज के बारे में इस वीडियो में जानते हैं, जिसमें सबसे पहले आपको बताएंगे दिल्ली में धमाके को लेकर बिहार में अलर्ट, बिहार सरकार का बड़ा फैसला, सोमवार से खुलेंगे छठवीं से आठवीं तक।
हैं। जारी।
बिहार में 28 फरवरी तक बढ़ाई गई कोरोना के गाइडलाइन।
के स्कूल। लाइन।
साथ ही आपको बताएंगे किसानों को लेकर तेजस्वी यादव ने नीतीश कुमार के ऊपर क्या तंज कसा।
कसा।
बिहार में बढ़ेंगे अब पेट्रोल और डीजल के दाम।
दाम।
बिहार में ठंड कब तक बढ़ी रही। बड़ी खबर, पप्पू यादव पर एफआईआर दर्ज।
रहेगी।
एक शर्त पर महागठबंधन के श्रृंखला में शामिल होंगे जीतन राम मांझी।
एक।
साथ ही आपको बताएंगे लालू यादव को कब मिलेगी बेल।
साझी। राज्य।
राज्य के सड़क हादसे में घायल लोगों का होगा मुफ्त में इलाज।
बिहार।
बिहार के सभी जिले में होंगे ट्रैफिक व्यवस्था।
था।
बिहार के ईएसआई अस्पताल में पंद्रह से होगा मुफ्त इलाज। दस लाख सोलर लाइट से जगमग होगा पूरा बिहार।
इलाज।
और अंत में आपको सरकारी नौकरी से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी देंगे।
और।
तो फटाफट से हमेशा की तरह आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे और साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में आप ये जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें।
गे।
आज की सबसे बड़ी खबर, दिल्ली में धमाका, बिहार में अलर्ट, पुलिस हेडक्वार्टर ने सभी जिलों के एसपी को किया सावधान। जी हां, दरअसल राजधानी में शुक्रवार शाम को इजरायली दूतावास के 150 मीटर की दूरी पर हुए धमाके के बाद बिहार में पुलिस को अलर्ट मोड पर रखा गया है।
धान।
दिल्ली में आईईडी धमाके खबर सामने आते ही बिहार पुलिस हेडक्वार्टर की ओर से राज्य के सभी जिलों के एसपी, एसएसपी और रेल एसपी को पत्र लिखकर सावधान किया गया है। आपको बता दें कि इजरायली दूतावास से 150 मीटर की दूरी पर हुए धमाके की जांच की जा रही है। बताया जा रहा है कि विस्फोट बोतल के जरिए किया गया है, जिसमें कुछ गाड़ियों के शीशे भी टूट गए हैं। आनन फानन सूचना पर दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल मौके पर पहुंची है। लुटियंस जोन में आने वाले इस इलाके की घेराबंदी कर पुलिस ने जांच पड़ताल शुरू कर दी है। बड़ी खबर, बिहार सरकार का बड़ा फैसला, सोमवार से खुलेंगे छठी से आठवीं तक के स्कूल, 50% बच्चे और 100% टीचर जाएंगे। जी हां, सरकार ने 8 फरवरी से छठी से आठवीं तक के स्कूल को खोलने का फैसला किया है।
जे स्कूल।
शुक्रवार को हुई क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की मीटिंग में यह बड़ा निर्णय लिया गया है। शुक्रवार को हुई क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक में सरकार ने यह निर्णय लिया है कि राज्य में छठी से आठवीं तक के बच्चों के लिए प्राइवेट और सरकारी स्कूल 8 फरवरी यानी सोमवार से खोले जाएंगे। सरकार ने यह फैसला लिया है कि कोरोना को देखते हुए फिलहाल 50% छात्रों को स्कूल आने की अनुमति दी जाएगी, जबकि सभी शिक्षकों को विद्यालय आना अनिवार्य है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में 28 फरवरी तक बढ़ाई गई कोरोना की गाइडलाइन, स्विमिंग पूल खोलने की इजाजत, अब सिनेमा घरों में बैठ सकेंगे 50 प्रतिशत से ज्यादा। आपको बता दें कि कोरोना वायरस के नए संक्रमण को लेकर सरकार अलर्ट थी, लेकिन नए स्ट्रेन से संक्रमित कोरोना मरीजों की तादाद कम होने के बाद सरकार ने नई गाइडलाइन जारी की है।
आप लोग।
बिहार में गृह विभाग ने कोरोना वायरस की गाइडलाइन को अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार इक्कीस तक बढ़ाने का फैसला किया है। स्विमिंग पूल को खोलने की इजाजत दे दी गई है। सरकार की ओर से यह आदेश जारी कर दिया गया है। केंद्र सरकार की ओर से जो गाइडलाइन जारी की गई है उसी को बिहार में भी लागू किया गया है।
है।
गृह मंत्रालय ने जो निर्देश जारी किया है उनके मुताबिक 1 फरवरी से 28 फरवरी तक के लिए नई गाइडलाइन जारी की है। सरकार की तरफ से जारी नई गाइडलाइन के अनुसार अब सिनेमा घरों में भी 50 फीसदी क्षमता से ज्यादा लोग बैठ सकेंगे। पेट्रोल डीजल की कीमतों में आग लगाएगी नीतीश सरकार, सड़कों के मेंटेनेंस के लिए सेस लगाने की तैयारी।
जी
चौंकाने वाली खबर सामने आई है। पहले से ही हर दिन आसमान छूती पेट्रोल डीजल की कीमतों में नीतीश सरकार अब और इजाफा करने का फैसला करने जा रही है। राज्य में पेट्रोल डीजल की कीमत में अब और इजाफा हो सकता है, क्योंकि सरकार इस पर सेस यानी अधिभार लगाने की तैयारी में है। जी हां, बिहार में सड़कों के निर्माण और उसके मेंटेनेंस के लिए सरकार ने पेट्रोल और डीजल पर सेस लगाने की तैयारी शुरू कर दी है। यह अतिरिक्त टैक्स लगने के बाद बिहार में पेट्रोल डीजल की कीमत और बढ़ जाएगी। बड़ी खबर, पटना में इस साल सबसे ठंडा दिन रहा शुक्रवार, अभी राहत के आसार नहीं। आपको बता दें कि बिहार के अधिकतर भाग भारी ठंड की चपेट में है।
आप नहीं।
पिछले 24 घंटों के अंदर राज्य के दक्षिणी भाग में हुई बारिश ने ठंड को और गंभीर बना दिया है। अगले 48 घंटे में इससे कमी होने के आसार नहीं है। ठंड की स्थिति को देखते हुए मौसम विभाग ने लोगों को सचेत रहने की सलाह दी है। विभाग ने बताया कि शुक्रवार को पटना में इस साल सबसे ठंडा दिन रहा।
रहा।
वहीं पिछले 48 घंटों में पटना, गया, मुजफ्फरपुर, भागलपुर, पूर्णिया, फारबिसगंज, दरभंगा और छपरा में कोल्ड डे की स्थिति रही। बड़ी खबर सामने आ रही है, पप्पू यादव पर एफआईआर दर्ज हो गई है। बगैर अनुमति के धरना पर बैठने का आरोप लगाया गया। जी हां, जन अधिकार पार्टी सुप्रीमो पप्पू यादव पर जिला प्रशासन ने शुक्रवार को मुकदमा दर्ज किया है।
है।
यह मुकदमा उन पर गांधी मैदान में बगैर अनुमति के धरना पर बैठने के आरोप में किया गया है। मजिस्ट्रेट ने गांधी मैदान थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई है। सिटी मजिस्ट्रेट सुधीर कुमार ने बताया कि गांधी मैदान सुबह में मॉर्निंग वॉक करने वालों के लिए खोला जाता है। इसी बीच पप्पू यादव अपने समर्थकों के साथ गांधी मूर्ति के पास धरने पर बैठ गए। वे दिल्ली में किसानों पर हुए लाठीचार्ज और किसान बिल को वापस लेने की मांग पर धरना पर बैठे हुए थे। बाद में मजिस्ट्रेट और पुलिस बल ने वहां पर पहुंचकर उन्हें हटाया है।
महागठबंधन के मानव श्रृंखला में शामिल होना चाहते हैं जीतन राम मांझी, लेकिन रखी ये शर्त। तीन नए कृषि कानूनों के खिलाफ और किसानों के समर्थन में आज महागठबंधन ने मानव श्रृंखला बनाने की घोषणा की है। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने मानव श्रृंखला के कार्यक्रम में शामिल होने की इच्छा जताई है, लेकिन उन्होंने आरोप लगाते हुए इसके लिए एक शर्त रखी है। शुक्रवार को मांझी ने ट्वीट करके कहा कि अगर महागठबंधन के नेता किसानों की जमीन लौटा दे तो मैं मानव श्रृंखला में शामिल होने पर विचार कर सकता हूं। हिंदुस्तान आवाम मोर्चा के अध्यक्ष मांझी ने ट्वीट किया, नौकरी और टिकट के लिए जिन नेताओं ने किसानों से जमीन लिखवाई है, अगर उनसे किसानों की जमीन महागठबंधन के लोग वापस करवा दे तो मैं भी मानव श्रृंखला में शामिल होने पर विचार कर सकता हूं। घोर कलयुग आ गया है, नौकरी और टिकट के लिए किसानों की जमीन लिखवाने वाले भी किसानों को न्याय दिलवाएंगे। बड़ी खबर, आरजेडी सुप्रीमो लालू यादव को बेल के लिए अभी और करना होगा इंतजार। 12 फरवरी को जमानत याचिका पर होगी सुनवाई।
दाई
दरअसल शुक्रवार को चारा घोटाला के दुमका कोषागार से अवैध निकासी के मामले में लालू प्रसाद की आधी सजा पूरी कर लेने के दावे पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान जस्टिस अपरेश कुमार सिंह ने सीबीआई से पूछा कि उन्हें लालू प्रसाद की ओर से दाखिल जवाब मिला है या नहीं। इस पर सीबीआई की ओर से बताया गया कि मिल गया है। कोर्ट ने कहा कि यदि सीबीआई चाहे तो इस मामले में जवाब दाखिल कर सकती है। इस पर सीबीआई की ओर से कहा गया कि इस शपथ पत्र में कुछ भी नया नहीं है। यदि लालू प्रसाद की ओर से बहस की जाएगी तो वह जवाब देने को तैयार है। इसके बाद अदालत ने 12 फरवरी को सुनवाई की तिथि निर्धारित की है। बिहार के सभी जिलों में होंगे ट्रैफिक डीएसपी। दरभंगा, भागलपुर समेत सभी नगर में लगेंगे ट्रैफिक सिग्नल। राज्य में ट्रैफिक व्यवस्था को बेहतर बनाने की कवायद शुरू हो गई है। ट्रैफिक आईजी एमआर नायक ने आवास विभाग व परिवहन विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक की। इस दौरान उन्होंने कहा कि विभागों के साथ समन्वय स्थापित कर शहरी निकायों में ट्रैफिक बेहतर करने का काम किया जाएगा। सभी के सभी जिलों में ट्रैफिक डीएसपी तैनात किए जाएंगे। वहीं सभी 18 नगर निकायों को ट्रैफिक लाइट लगाया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहटा के ईएसआई अस्पताल में 15 फरवरी से सभी प्रकार की सुविधाओं के साथ ओपीडी, इंडोर व ओटी शुरू किया जाएगा। इसको लेकर श्रम एवं रोजगार मंत्रालय भारत सरकार द्वारा बहाली की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। श्रम संसाधन विभाग के मुताबिक अस्पताल को नियमित चलाने के लिए anatomy, general medicine, general surgery, gynae, physical medicine एवं रिहेबिलिटेशन और फिजियोलॉजी के डॉक्टरों के साथ कर्मियों की बहाली 10 फरवरी तक हो जाएगी। इसके लिए केंद्र सरकार की वेबसाइट www.esic.nic.in पर जाकर विज्ञापन निकाला गया है। आपको बता दें कि अस्पताल से पटना के पश्चिमी क्षेत्र के लाभुकों को लाभ होगा।
है।
बिहटा ईएसआई अस्पताल 300 बेड के साथ शुरू होगा, जहां सभी तरह के इलाज बिल्कुल मुफ्त में है।
बड़ी खबर 10 लाख सोलर लाइट से जगमग होंगे बिहार के गांव, हर वार्ड में लगेगी औसतन 10 सोलर स्ट्रीट लाइट।
सात
सात निश्चय पार्ट टू के तहत राज्य के हर गांव को सोलर स्ट्रीट लाइट से जगमग किया जाएगा। इसको लेकर पंचायती राज विभाग द्वारा राज्य में 10 लाख सोलर स्ट्रीट लाइट लगाने की दिशा में कार्य शुरू कर दिया गया है। हर वार्ड में औसतन 10 सोलर स्ट्रीट लाइट लगाई जाएगी। पंचायती राज विभाग के अपर मुख्य सचिव अमृत लाल मीना ने बताया कि सामान्यतः वार्डों में 30 मीटर की औसत दूरी पर सोलर स्ट्रीट लगाई जाएगी। अगली बड़ी खबर, खुले में सिगरेट पीने पर अब लगेगा 10 गुना ज्यादा जुर्माना। तंबाकू नियंत्रण अधिनियम में संशोधन का ड्राफ्ट। जी हां, केंद्र ने सिगरेट व अन्य तंबाकू उत्पादों को नियंत्रित करने वाले तंबाकू नियंत्रण अधिनियम 2003 में संशोधन का ड्राफ्ट तैयार किया है।
तैयार।
इसमें खुले में सिगरेट पीने पर लगने वाला जुर्माना 10 गुना बढ़ा दिया गया है। मसलन किसी के सार्वजनिक स्थल पर सिगरेट पीते पकड़े जाने पर दो सौ रुपये की जगह दो हजार रुपये का जुर्माना लगेगा। यही नहीं, इसमें तंबाकू की खरीद बिक्री की न्यूनतम उम्र सीमा 18 साल से बढ़ाकर 21 साल करने का प्रावधान शामिल करते हुए होटल, रेस्टोरेंट सहित एयरपोर्ट आदि स्थलों पर अलग-अलग स्मोकिंग जोन का प्रावधान खत्म किया गया है। किसानों को भिखारी बनाना चाहते हैं नीतीश, तेजस्वी बोले मौनी बाबा बनने की बजाय चुप्पी तोड़े मुख्यमंत्री। नए कृषि कानून के खिलाफ देश भर में चल रहे आंदोलन ने अब बिहार में भी सियासी सरगर्मी बढ़ा दी है।
मंत्री।
नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने कल महागठबंधन के शीर्ष नेताओं के साथ बैठक की और उसके बाद बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर ताबड़तोड़ हमला बोल दिया है। तेजस्वी यादव ने आरोप लगाया है कि बिहार में 2006 में ही एपीटीएमएस एक्ट को खत्म किया गया, जिसके बाद किसान मजदूर बनकर रह गए। नेता प्रतिपक्ष ने आरोप लगाया कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बिहार में किसानों को अब भिखारी बनाना चाहते हैं। तेजस्वी यादव ने नीतीश कुमार से सीधा सवाल किया है कि वह किसान आंदोलन पर चुप क्यों है। मैंने पूछा कि नीतीश कुमार आखिर किसान आंदोलन पर अपनी चुप्पी कब तोड़ेंगे? कृषि कानून को लेकर उनकी राय क्या है, उन्हें साफ तौर पर बताना चाहिए। अगली बड़ी खबर, केंद्रीय मंत्री शाहनवाज हुसैन और बिहार सरकार में मंत्री मुकेश सहनी ने शुक्रवार को बिहार विधान परिषद सदस्य के रूप में शपथ ली। दोनों हाल ही में उपचुनाव में निर्विरोध निर्वाचित हुए हैं। परिषद के कार्यकारी सभापति अवधेश नारायण सिंह ने इन दोनों सदस्यों को शपथ दिलाई है। अंत की बड़ी खबर, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड ने निकाली जूनियर इंजीनियरिंग असिस्टेंट के लिए नियुक्तियां, जाने आवेदन की प्रक्रिया।
जी हाँ।
इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड ने जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट फोर के पदों के लिए 28 जनवरी पर ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए हैं।
है।
इसके लिए कुल रिक्त पदों की संख्या 16 रखी गई है और इसकी अंतिम तिथि 19 फरवरी 2021 रखी गई। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता केमिकल या रिफाइनरी एवं पेट्रोकेमिकल इंजीनियरिंग में तीन साल का डिप्लोमा या बीएससी होना चाहिए।
गई है। ये।
इच्छुक उम्मीदवार ऑफिशियल वेबसाइट dot com पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएँ कि सौर मंडल में सबसे छोटा ग्रह कौन सा है?
हैं।
इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ।